Hello friends, welcome back to my YouTube channel the Vani classes. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे स्किल ऑफ रीइंफोर्समेंट का एक और LESSON PLAN. और इससे पहले भी मैं LESSON PLAN की वीडियोस आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा उस पूरी प्लेलिस्ट का, तो आप वहाँ से भी उन सब वीडियोस को देख सकते हो। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए अभी बात करते हैं हमारे इस LESSON PLAN की। सो गाइस, जो स्किल ऑफ रीइंफोर्समेंट है उसमें हमारे फाइव कंपोनेंट्स होते हैं जिनके बारे में मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, जो हैं positive verbal reinforcement, positive non verbal reinforcement, extra verbal cues, writing pupil answers on black board and fifth one is repeating and rephrasing. So friends, इन सभी कंपोनेंट्स का हम यूज़ करते हैं अपने LESSON PLAN में। सो, जब भी हम LESSON PLAN लिखते हैं तो ऊपर हमें इस तरह से एक बॉक्स बनाना होता है जिसमें हमें कुछ इन्फॉर्मेशन लिखनी होती है, जैसे छात्राध्यापिका का नाम, मैं लड़की हूँ तो मैंने छात्राध्यापिका लिखा है, अगर आप लड़के हो तो यहाँ पर आएगा छात्राध्यापक का नाम, आप अपना नाम लिखोगे। Then अनुक्रमांक, आपका रोल नंबर आएगा, कक्षा, ये commerce का LESSON PLAN है तो इसलिए हमने इलेवेंथ क्लास का LESSON PLAN लिखा है, यहाँ पर कक्षा इलेवेंथ है। Then विषय वाणिज्य यानी कि commerce, उपविषय जो है वो है बेरोजगारी, ठीक है, उस पर हमारा LESSON PLAN है ये। Then समय अवधि, क्योंकि microteaching है तो फाइव टू सेवन मिनट इसकी टाइम लिमिट होगी। दिनांक, जिस दिन आप लेसन डिलीवर करोगे। Then पर्यवेक्षक या फिर पर्यवेक्षिका जो भी आपके टीचर होंगे उनका नाम आप यहाँ पर लिखोगे, ठीक है। Then आएगा उद्देश्य। सो ये हमारे स्किल है रीइंफोर्समेंट, इसको हिंदी में बोलते हैं पुनर्वलन कौशल, ठीक है। तो हमारा ये उद्देश्य है कि हमें पुनर्वलन कौशल में निपुणता हासिल करनी है। डन। उसके बाद हम करते हैं प्रस्तुतिकरण। इस तरह से हमें फाइव कॉलम्स बनाने होते हैं। विषय वस्तु, जिसमें आपके टॉपिक का नाम आएगा, छात्राध्यापिका या फिर छात्राध्यापिका कार्यकलाप, then छात्र कार्यकलाप, फोर्थ वन is श्यामपट्ट लेखन यानी कि ब्लैक बोर्ड राइटिंग आएगी, एंड फिफ्थ वन is घटक यानी कि कंपोनेंट्स। जहाँ पर भी आप कंपोनेंट्स यूज़ करोगे उसके सामने आप घटक वाले कॉलम में लिखोगे कि आपने कौन सा कंपोनेंट यूज़ किया, ठीक है। तो अब इस तरह से शुरू करते हैं कि नमस्कार बच्चों, बच्चे बोलते हैं नमस्कार अध्यापिका जी। Then आगे आप इंट्रो देते हो अपने लेसन की। बच्चों, भारत में बेरोजगारी की समस्या एक गंभीर तथा जटिल समस्या है। बेरोजगारी देश में व्यापक रूप से फैली हुई है तथा समय के साथ यह समस्या निरंतर बिगड़ती जा रही है। आने वाले समय में इसके और अधिक बदतर होने का भय है, ठीक है। तो ये इंट्रो दे दी। फिर टीचर ने बोला कि बच्चों, आज हमारे पढ़ने का विषय है बेरोजगारी। फिर बिल्कुल सामने श्यामपट्ट में लिख दिया कि बेरोजगारी। उसके बाद टीचर करवाती है कि एक व्यक्ति को बेरोजगार तब माना जाता है जब वह प्रचलित मजदूरी की दर पर काम करने के लिए तैयार इच्छुक है किंतु उसे काम नहीं मिलता है, ठीक है। टीचर ने बता दिया। Then question आता है कि बेरोजगार किसे कहते हैं। काजल आप बताइए, एक बच्चे से क्वेश्चन पूछा कि बेरोजगार किसे कहते हैं।
तो बच्चे ने आंसर दिया कि एक व्यक्ति केवल उस समय बेरोजगार होता है जब उसके पास आगे डैश डैश, क्योंकि वो आंसर भूल गया है बच्चा, तो आप उसको एनकरेज करते हो, हाँ हाँ कोशिश कीजिए से। तो जो हाँ हाँ कोशिश कीजिए है वो है एक्स्ट्रा वर्बल क्यूज़, उसका हमने यूज़ किया। फिर बच्चे ने आंसर दे दिया कि कोई काम नहीं होता है और वो काम करने का इच्छुक होता है, उसको बेरोजगार कहते हैं, ठीक है। देन टीचर एक कंपोनेंट यूज़ करती है कि बहुत अच्छे। सो जो बहुत अच्छे या फिर शाबाश है वो होता है पॉजिटिव वर्बल रीइंफोर्समेंट। तो हमने घटक वाले कॉलम में लिख दिया कि पॉजिटिव वर्बल रीइंफोर्समेंट। उसके बाद एक और कंपोनेंट का यूज़ हुआ कि मुस्कुराते हुए हाथ से बैठने का इशारा किया, कि टीचर ने जेस्चर का यूज़ किया और बच्चे को हाथ से बैठने का इशारा किया। So this is positive non verbal reinforcement. Non verbal इसलिए क्योंकि बोला नहीं है, वो सिर्फ जेस्चर का यूज़ किया है वहाँ पर, ठीक है। देन बच्चों, भारत में बेरोजगारी दो प्रकार की होती है, ग्रामीण बेरोजगारी और दूसरी है शहरी बेरोजगारी। डन। देन क्वेश्चन आया कि भारत में बेरोजगारी कितने प्रकार की है, ज्योति आप बताइए। तो ज्योति से क्वेश्चन पूछा टीचर ने, तो ज्योति ने आंसर दिया कि दो। अब बच्चे ने आंसर दे दिया दो, तो टीचर ने बच्चे के उसी आंसर को ब्लैक बोर्ड पर लिखा है, छात्राध्यापिका छात्रा के उत्तर को श्यामपट्ट पर लिखते हुए। सो, यहाँ पर हमारा एक और कंपोनेंट यूज़ हुआ कि writing pupils answer on black board, कि बच्चे ने जो आंसर दिया टीचर ने उसी आंसर को ब्लैक बोर्ड पर लिखा। यहाँ पर भारत में बेरोजगारी दो प्रकार की होती है, ठीक है। देन आगे टीचर ने बच्चे को रिइंफोर्स किया कि शाबाश बैठ जाइए। सो शाबाश बैठ जाइए इस पॉजिटिव वर्बल रीइंफोर्समेंट, ठीक है। देन एक और क्वेश्चन कि भारत में बेरोजगारी के नाम बताओ। कविता से क्वेश्चन पूछा है कि कविता आप भारत में बेरोजगारी के नाम बताइए। सो कविता ने आंसर दिया कि ग्रामीण बेरोजगारी और दूसरी शहरी बेरोजगारी, ठीक है, ये आंसर दे दिया। अब टीचर ने फिर से बच्चे के आंसर को ब्लैक बोर्ड पर लिखा, छात्राध्यापिका छात्रा के उत्तर को श्यामपट्ट पर लिखते हुए। श्यामपट्ट पर क्या लिखा, ग्रामीण बेरोजगारी और दूसरी शहरी बेरोजगारी, ठीक है। ये हमारा कंपोनेंट था writing pupil answers on black board. Done. Then बहुत अच्छे, सो शाबाश एंड बहुत अच्छे is positive verbal reinforcement. Then मुस्कुराते हुए हाथ से बैठने का इशारा किया, that is positive non verbal reinforcement. So यहाँ पर तीन कंपोनेंट्स का यूज़ हुआ है जिसको हमने अपने घटक वाले कॉलम में लिख दिया है, ठीक है। अब उसके बाद टीचर ने ग्रामीण बेरोजगारी के बारे में बताया कि जो ग्रामीण बेरोजगारी है वो कितने प्रकार की होती है। सो यहाँ पर उन्होंने उसके दो प्रकारों के बारे में बताया, एक है अदृश्य बेरोजगारी और दूसरी है मौसमी बेरोजगारी, ठीक है। फिर टीचर ने क्वेश्चन पूछा कि अदृश्य बेरोजगारी किसे कहते हैं। मोनिका से पूछा कि अदृश्य बेरोजगारी क्या है, तो बच्चे ने आंसर दिया। देन बीच में डॉट डॉट, क्योंकि बच्चा आंसर भूल गया है। फिर टीचर ने उसको एनकरेज किया कि हाँ हाँ कोशिश कीजिए, हम्म हम्म कोशिश कीजिए। So this is extra verbal cues जो हमने लिख दिया है घटक वाले कॉलम में। देन टीचर ने बच्चे को रीइंफोर्स किया कि बहुत अच्छे, बहुत अच्छे से पॉजिटिव वर्बल रीइंफोर्समेंट। Then मुस्कुराते हुए हाथ से बैठने का इशारा, it is positive non verbal reinforcement. फिर एक और कंपोनेंट था हमारा, that is repeating and rephrasing. So repeat करना होता है कि आपने टीचर ने बच्चे के आंसर को रिपीट किया, और रिफ्रेज का मतलब होता है कि उस ही आंसर में टीचर ने कुछ और ऐड किया है, ठीक है। So this is repeating and rephrasing, वो आप यहाँ से पढ़ सकते हो। Then next, शहरी बेरोजगारी। पहले ग्रामीण बेरोजगारी हो गई थी, अब उसके बाद टीचर ने शहरी बेरोजगारी के बारे में बताया कि शहरी बेरोजगारी में औद्योगिक बेरोजगारी या फिर शहरी वर्ग में बेरोजगार के बारे में टीचर ने पढ़ाया है। फिर टीचर ने क्वेश्चन पूछा, औद्योगिक बेरोजगारी किसे कहते हैं, प्रिया आप बताओ। सो प्रिया ने आंसर दिया है। Then बीच में वही हम्म हम्म कोशिश कीजिए क्योंकि वो आंसर भूल गई है। So this is extra verbal cues. Then बहुत अच्छे बैठ जाइए, this is positive verbal reinforcement. Then जैसा कि प्रिया ने बताया, यहाँ पर हुआ कि रिपीट करना एंड रिफ्रेज करना। रिपीट जो प्रिया ने आंसर दिया है उसको रिपीट किया और रिफ्रेज वही कि उसी आंसर में कुछ और ऐड किया है, ठीक है। सो इस तरह से ये लेसन हुआ। फिर टीचर ने बोला कि तो बच्चों आज हमने बेरोजगारी और भारत में बेरोजगारी के प्रकारों के बारे में पढ़ा। फिर एंड में हम एक ऑब्जर्वेशन टेबल बनाते हैं जिसमें हमें अपने कंपोनेंट्स के नाम लिखने होते हैं। फिर हम काउंट करते हैं पूरे लेसन में कि हमने उन कंपोनेंट्स को कितनी बार यूज़ किया है। फिर हम यहाँ पर लिख देते हैं उन सभी कंपोनेंट्स के बारे में, ठीक है। Then and में आता है कमेंट कि आपका लेसन इनफेक्टिव था, पार्शियल इफेक्टिव था या फिर इफेक्टिव था, या फिर टीचर ने आपको क्या रिकमेंड किया है, रीटीच करना है, रीप्लान, ड्रिल, या फिर आपका लेसन जो है वो अप्रूव हो गया है। सो गाइज इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे किसी और टॉपिक की बीएड सेकंड सेमेस्टर के। तब तक वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। And thank you so much for watching. Bye bye, take care.